हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar Police Constable भर्ती 2020, ये Daily study plan 14 का टेस्ट है। इससे पहले जो भी टेस्ट है ये अपलोड हो चुका है। डेली 3 बजे टेस्ट अपलोड होता है और आपको पता है कि मैं डेली स्टडी प्लान भी देता हूँ और वही स्टडी प्लान का अगले दिन टेस्ट कराता हूँ। तो आज ये 14वें टेस्ट लगाकर देखिए कि आपने अच्छे तरीके से तैयारी किए हैं कि नहीं। ये ईमानदारी से आपको बताना है कि कितने क्वेश्चन सही किए हैं, ठीक। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि धैर्यवान का स्त्रीलिंग शब्द है। धैर्यवान का स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है ये आपको बताइए। तो धैर्यवान का जो स्त्रीलिंग शब्द होता है यह धैर्यवती होता है, याद रखिएगा। पहले का आंसर सी हो जाएगा। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग ये बताते हैं कि टोटल में से कितने स्कोर किए हैं, ठीक। तो ये बताते रहिएगा कमेंट बॉक्स में। दूसरा है कि निम्न में से पुल्लिंग है, इसमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है ये आपको बताना है। आ-, आपके सामने ऑप्शन उपलब्ध है। तो इसमें से बाजरा भी पुलिंग, पुल्लिंग है, चावल भी पुल्लिंग है और गेहूं भी पुल्लिंग है। तो उपरोक्त में से सभी हो जाएंगे। तो टू के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, लिंग के दृष्टि से दही क्या है? पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, नपुंसक लिंग है या उभय लिंग है, ठीक। दही, दही होता है ना, तो दही क्या है? तो दही जो है ये पुल्लिंग में आता है। किस में आता है? पुल्लिंग में आता है, ये याद रखिएगा। तीसरे के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए कि चिड़िया का बहुवचन होगा। जो चिड़िया है इसका बहुवचन क्या होता है ये आपको बताना है। तो चिड़िया जो है यहाँ पर देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका बहुवचन ये हो जाएगा चिड़िया, ये सी हो जाएगा। 4 के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए कि इनमें से एक वचन और बहुवचन कौन सा युग्म सही नहीं है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है एक वचन और बहुवचन का। आपको पता ही है कि लिंग और वचन दिए थे आपको पढ़ने के लिए 14 डे का स्टडी प्लान में, ठीक। हिंदी में ही आपको पढ़ना था, छोटा छोटा चैप्टर था। तो इनमें से एक वचन बहुवचन कौन युग में सही नहीं है ये आपको बताना है। तो इसमें से आंसू और आंसू, ये आंसू का आंसू ही होता है, ये देख सकते हैं, ये गलत है। बाकी घोड़ा, घोड़ा का घोड़े, गली का गलिया, चिड़िया का चिड़िया यहाँ पर देख सकते हैं, ये सही है। बाकी उपरोक्त ये जो है ये सही मिलान नहीं है, मतलब कि इसका एक वचन और बहुवचन एक ही होता है, ठीक। तो 5 के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, घर का बहुवचन, घर का बहुवचन बताना है आपको कि घर का बहुवचन क्या होगा। तो मैं यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं कि घर का जो बहुवचन होता है उसका एक वचन या बहुवचन दोनों सेम ही होते हैं, तो इसका घर ही हो जाएगा। 6 के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 है कि डायनोमो इसे परिवर्तित करता है। जो डायनोमो होता है वो किस किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है इसलिए मैंने ले लिया, ठीक, क्योंकि ये बार बार क्वेश्चन रिपीट करता है। तो डायनोमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है कि दूध से मक्खन निकाल लेने पर, दूध से अगर मक्खन निकाला जाता है तो दूध का घनत्व क्या होता है, इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये आपको बताना है।
ये देख सकते हैं ऑप्शन आपके सामने है। तो दूध से अगर मक्खन निकाल लेते हैं, ठीक, तो इसका क्या होता है, घनत्व जो होता है बढ़ जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है बार बार। इसका घनत्व बढ़ जाता है दूध से अगर मक्खन निकाल लिया जाए तो। पानी का जो अधिकतम घनत्व होता है ये किस पर होता है, क्वेश्चन में करा चुका हूँ, चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, ठीक। घनत्व का इंग्लिश डेंसिटी होता है, ये सब याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, लोलक घड़िया गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? जो घड़ी होता है आप देखिएगा गर्मियों में स्लो हो जाता है, लोग नहीं बोलते स्लो हो गया पाँच मिनट दो मिनट ऐसे, या दो मिनट पाँच मिनट फास्ट हो गया। तो अक्सर देखिएगा कि गर्मियों में घड़ी स्लो हो जाता है, ये क्यों हो जाता है ये आपको बताना है। तो आपको पता है कि जो भी आपको लोहा हुआ होता है या वैसे आपको इस्पात वाले चीज़ होते हैं, गर्मी में आपको गर्मी के कारण विस्तारित होते हैं, ठीक। इसलिए देखिएगा कि लोलक जो है उसकी लंबाई बढ़ जाता है, और लंबाई बढ़ जाता है तो दोलन भी इसका वही अकॉर्डिंग क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक। तो इसमें क्या होता है, आपको स्लो हो जाता है घड़िया, तो लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिससे कि इकाई दोलन में लगा समय भी बढ़ जाता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, इसलिए सुस्त हो जाती है। अब देखिएगा कि रेलवे पटरियों के बीच में भी जगह छोड़ा जाता है, ठीक, इसे आपको जगह छोड़ा जाता है, क्यों? क्योंकि गर्मी में जो प्रस्तारित होगा पटरी तो एक दूसरे पर चढ़ ना जाए पटरी, इसलिए क्या होता है उनके बीच में थोड़ा जगह छोड़ दिया जाता है। तो नौ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछता है, ये याद रखिएगा। जैसे कि आप ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि जाड़ों के दिन में आ, जो पा, जो पा, बर, पानी वाले होते हैं, पाइप होते हैं ना जो पानी वाले, वो फट जाते हैं। क्यों फट जाते हैं? क्योंकि वो जब बर्फ़ जमता है तो उसका बढ़ता है और बढ़ता है तो फट जाता है, ठीक। आप देखिएगा ऐसे आप फ्रिज में भी अपना बोतल रख कर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस देखिए कि किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल, अगर किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा ये आपको बताना है। ये देखिए, तो किसी सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाती है तो उसका आवर्तकाल क्या हो जाता है, वो घटता है। घटता है, वो कितना घटता है? जी नहीं, घटता नहीं है, क्या होता है, दो परसेंट बढ़ जाएगा। ध्यान रखिएगा, अगर लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाती है तो उसका क्या आवर्त क्या होगा, ये आपको यहाँ से निकल जाएगा टू, अंडर रूट में जाएगा फोर, तो, तो ये टू परसेंट बढ़ जाएगा, ठीक। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्योंकि एग्जाम हॉल में कंफ्यूजन ही हो जाता है, ठीक, इसलिए गलती हो जाता है। तो दस के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? जो वर्षा का बूंद है उसका अब देखिएगा आकार गोला हो जाता है, किसके कारण हो जाता है ये आपको बताना है। ये जो हो जाता है ये पृष्ठीय तनाव के कारण, सरफेस टेंशन के कारण क्या हो जाता है, वर्षा की बूंद गोलाकार हो जाती है। ऐसे आप देखिएगा गोलाकार हो जाता है, ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड, ये क्या कहलाता है? सबसे पहले ये कहलाता कौन सा है? तो ये बेग है। ये कौन सा बेग है? तो पलायन बेग है। इस बेग से अगर किसी वस्तु को हम अपने वायुमंडल से बाहर फेंकते हैं तो वो फिर वापस नहीं आता है, ठीक, वो कभी पृथ्वी पर कभी वापस नहीं लौटेगा, ठीक, ये याद रखिएगा। इसके वेलोसिटी कहा जाता है, इसे पलायन वेग कहा जाता है, ये याद रखिएगा। बारह के आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? देखिए डायरेक्ट ऐसे भी क्वेश्चन दे सकता है, ठीक, कि पलायन वेग का मान कितना होता है, ये याद रखिएगा ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है, ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए कि इलेक्ट्रॉन के तरंग की प्रकृति की खोज किसने की? जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये तरंग की प्रकृति की खोज बताना है, इसका किसने किया था? जो तरंग की प्रकृति है इलेक्ट्रॉन की, आपके सामने है ऑप्शन, बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो किया गया था इलेक्ट्रॉन की प्रकृति की खोज जो किया गया था, ये डी ब्रोगली द्वारा किया गया था, डी ब्रोगली, ठीक, ये इसका आंसर हो जाएगा। देखिए ये आपको परमाणु हो गया, तो इसके चारों तरफ चक्कर निगेटिव आवेश के साथ इलेक्ट्रॉन लगाते रहता है, ठीक, बाहर, किसके बाहर? तो ये आपको जो आपको नाभिक हो गया, नाभिक में प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं। प्रोटॉन जो होता है वो आपको घन आवेशित होता है, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होते, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ चक्कर लगाते रहता है, ठीक, ये सब याद रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन और भी मैं आपको दिखाता हूँ। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि द्रव्यमान संख्या किसका योग है। अब यहाँ पर आया ऊँट पहाड़ के नीचे, यहाँ पर देखिए ये रहा परमाणु और इसके नाभिक में क्या क्या होता है, प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है, और दोनों को जोड़ दिया जाता है तो वहीं क्या हो जाता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों को जोड़ दिया जाए तो वहीं आपको क्या कहलाता है, द्रव्यमान संख्या कहलाता है। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन बार बार पूछता है, और बाहर नाभिक के बाहर इलेक्ट्रॉन निगेटिव चक्कर लगाते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि जेम्स चैडविक ने निम्न में से किसकी खोज की थी? जो जेम्स चैडविक है इसमें से किसकी खोज की थी ये आपको बताना है। तो जेम्स चैडविक ने जो खोज की थी ये न्यूट्रॉन की खोज की थी। किसकी? न्यूट्रॉन की खोज की थी। पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा। चलिए कुछ खोज से रिलेटेड मैं आपको इंपॉर्टेंट करा देता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्योंकि यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक दो क्वेश्चन यहाँ से ही आ जाएगा, तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या आप नोट्स बना लीजिएगा। देखिए इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? जे जे थॉम्सन ने किया था। डायरेक्ट याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित होता है और ये नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते रहता है। प्रोटॉन जो है ये आपको घन आवेशित होता है और इसकी खोज जो किया था ये गोल्डस्टीन ने किया था, ठीक, ये भी याद रखिएगा, ये नाभिक में होता है। वहीं आपको खोज न्यूट्रॉन की किसने किया था? तो जेम्स चैडविक ने किया था। न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने किया था और ये भी नाभिक में होता है, ठीक, इस पर कोई चार्ज नहीं होता है। फोर यहाँ पर देखिए मेसान, मेसान की खोज युकवा ने किया था, युकवा, युकवा ने किया था, ये भी याद रखिएगा। पोजेस्ट्रॉन, पोजेस्ट्रॉन का खोज जो किया था बहुत VVI Question है, क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है। पोजेस्ट्रॉन का खोज कार्ल एंडरसन ने किया था, कार्ल एंडरसन ने किया था, ये याद रखिएगा। कुछ अब छठा में देखिए कि नाभिक की खोज किसने की थी, ये आपको परमाणु है, इसके बीच में जो नाभिक है इसकी खोज किसने की थी, तो इसकी खोज रदरफोर्ड ने किया था। किसने किया था? रदरफोर्ड ने किया था, यह बात ध्यान में रखिएगा, नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने किया था। सातवां है कि परमाणु सिद्धांत की खोज किसने की थी, बहुत ही VVI Question, परमाणु सिद्धांत की खोज दिया गया था सिद्धांत भी ये जॉन डाल्टन द्वारा दिया गया था, ये याद रखिएगा, जॉन डाल्टन परमाणु सिद्धांत दिए थे।
अब आठवां देखिए, आठवें में क्या है, बोर सिद्धांत। बोर सिद्धांत भी आपको पढ़ना है, ठीक। ये नील्स बोर द्वारा दिया गया था, नील्स बोर। परमाणु क्रमांक ये मोसले द्वारा किया गया था, मोसले या मोसले जो भी बोल सकते हैं, ये दिया गया था, ठीक। और क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा, तो मैक्स प्लांक। इस समय क्वांटम सिद्धांत बार बार न्यूज में भी होता होगा, ठीक, तो यह मैक्स प्लांक द्वारा दिया गया था। ये सब आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, पोजिस्ट्रॉन की खोज किसने की, अब बताइए, मैं आपको बताया ना ऊपर, पोजिस्ट्रॉन की खोज किसने की ये बताना है आपको। ये कार्ल एंडरसन ने किया है, कार्ल एंडरसन, तो यहाँ पर एडरसन दिया हो, डायरेक्ट दिया रहेगा एडरसन, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। आगे चलते हैं, नाभिक की खोज किसने किया था, तो मैंने आपको बताया क्वेश्चन रिपीटेड है, बार बार आएगा और इस बार भी आने का पूरा चांस है, रदरफोर्ड ने किया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए कि परमाणुवीय नाभिक किसने खोजा था, आ गया क्वेश्चन, परमाणुवीय नाभिक किसने खोजा था, ठीक। परमाणुवीय नाभिक जो खोजा गया था ये रदरफोर्ड द्वारा खोजा गया था, रदरफोर्ड द्वारा। यहाँ पर मैं बता दूं, आइंस्टीन ने ई बराबर एम सी स्क्वायर का फॉर्मूला दिया था, डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछा हुआ था इसलिए मैं आपको बता दिया, ठीक। तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी हो जाएगा, रदरफोर्ड ने किया था नाभिक की खोज। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, निम्न में से किस परमाणु के नाभिक में एक भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, किस परमाणु के नाभिक में एक भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, ठीक, ये आपको बताना है, बहुत VVI Question है। किस परमाणु के नाभिक में नहीं होता है, तो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के नाभिक में एक भी आपको, आपको न्यूट्रॉन नहीं होता। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक भी है, ठीक ना, हाइड्रोजन आपको प्रोटियम, ड्यूटेरियम और आपको ट्राइटियम, ठीक। ड्यूटेरियम डी टू जिसे भारी जल भी बोला जाता है, ड्यूटेरियम जो है ये आपको हाइड्रोजन के ही आपको समस्थानिक है, तो यहाँ पर याद रखिएगा ये आपको हाइड्रोजन में नहीं होता, ठीक, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि निम्नलिखित में कौन सा एक क्लोरीन का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दे देता है तो कुछ आपको परमाणु जो है उसकी आपको संख्या याद रखना है और परमाणु संख्या याद कर कर आप आराम से उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बना सकते हैं, ठीक। तो पहले दो आएगा, फिर उसके बाद आठ आएगा, फिर उसके बाद आठ आएगा, फिर उसके बाद अठारह, तो ऐसे कर कर आता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं उन्नीस का आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्लोरीन दे रहा है। क्लोरीन का सबसे पहले आपको याद होना चाहिए परमाणु संख्या, तो ये कितना होता है, सत्रह होता है परमाणु संख्या, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सत्रह का आप यहाँ पर लगा लीजिए, सत्रह है, फिर दो होगा, फिर आठ होगा और फिर सात होगा, ठीक। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक। क्लोरीन का उपयोग आपको जो परम, जो कीटाणु उटाणु हो जाते हैं जल में उसको भी मारने के लिए किया जाता है, क्लोरीनीकरण के लिए ब्लीचिंग पाउडर में भी किया जाता है, ब्लीचिंग पाउडर। देखिए बीस है कि मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान शाखा कहलाती है। जो मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, ये आपको बताना है, ठीक। बताइए, ये क्वेश्चन नंबर बीस है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा कहलाती है, ये डर्मेटोलॉजी कहलाती है, डर्मेटोलॉजी कहा जाता है इसे, क्या डर्मेटोलॉजी कहा जाता है, ठीक, ये याद रखिएगा, इसमें त्वचा का अध्ययन होता है, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाता है। मछलियों से संबंधित अध्ययन जो कहलाता है ये कौन सा कहलाता है? तो ये कहलाता है एकेथियोलॉजी, एकेथियोलॉजी, ठीक। ये सब आपको याद रखना है, पूछता है, ठीक। तो वैसे मैं आपको टेलीग्राम के नीचे लिंक दे देता हूँ, जो भी मुझे ज़रूरी लगता है कि नहीं ये लड़का सबको नोट्स चाहिए तो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड भी करा लेता हूँ। तो लिंक नीचे दिया रहता है टेलीग्राम का, वहाँ से आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है कि कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है। जो कैंसर संबंधी अध्ययन है रोगों का वो क्या कहलाता है ये आपको बताना है। तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है, बाईस कैंसर बताना है। तो इसे बोला जाता है ओकोलॉजी, ओकोलॉजी बोला जाता है, ठीक। बाईस कैंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए कि जंतु और उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को कहते हैं। जंतु और उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को क्या कहा जाता है, और यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, उसे बोला जाता है इकोलॉजी, पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी, ठीक, बी हो जाएगा, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि मधुमक्खियों का पालन कहलाता है। मधुमक्खियों का पालन किया जाता है ना व्यवसायिक स्तर पर, तो मधुमक्खियों का पालन कहलाता है, ये आपको बताना है क्या कहलाता है मधुमक्खियों का पालन, ठीक। तो यहाँ पर रखिएगा, मधुमक्खियों का जो पालन कहलाता है उसे क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है एपीकल्चर, एपीकल्चर कहा जाता है, ठीक, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। मधुमक्खियों का पीसी कल्चर में मछलियों का पालन होता है, ठीक। सेरीकल्चर में आपको जो वो कीड़ा होता है ना, जो आपको जिससे निकलता है आपको आ, क्या बोला जाता है, वो सेरीकल्चर में पालन किया जाता है। देखिए अभी <clears throat> रेशम के कीड़े का, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है। तो कीटों के संबंधित जीव विज्ञान की शाखा जो कहलाती है ये एंटोमोलॉजी कहलाती है। कौन सी कहलाती है, एंटोमोलॉजी कहलाती है, ठीक, ये याद रखिएगा। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछता है, जो भी क्वेश्चन है मैं आपको करा दिया रिलेटेड टेस्ट से, क्योंकि जो भी मैं आपको टेस्ट स्टडी प्लान देता हूँ वही टेस्ट मैं करा रहा हूँ, और बस ऐसे ही फॉलो करते चलिए, अच्छा स्कोर कर कराइएगा आप लोग। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। सभी आपको प्लेलिस्ट बना चुका हूँ टेस्ट का, और लिंक भी नीचे मैं दे दिया करता हूँ, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।